त्रिपुरा की खबर डराने वाली है जो इस वक्त सामने आई है। एक छोटा सा राज्य है त्रिपुरा, जहां लगभग 35 लाख की आबादी है, लेकिन इस छोटे से राज्य में 828 छात्र HIV Positive पाए गए हैं। ये संख्या छात्रों की है जो स्कूल कॉलेज में पढ़ते हैं और ये HIV संक्रमित पाए गए हैं। सैंतालीस स्टूडेंट्स की मौत हुई है HIV की वजह से, जी हाँ, AIDS की वजह से। और पाँच छात्र अभी ऐसे हैं जो HIV संक्रमित हैं। इनमें से कुछ छात्र ऐसे भी हैं जो हायर एजुकेशन के लिए त्रिपुरा से बाहर किसी दूसरे राज्य या फिर दूसरे देश भी जा चुके हैं, वहां पढ़ने गए हैं। और ये डराने वाला आंकड़ा है क्योंकि ये बात हो रही है बच्चों की, छात्रों की। अब सवाल है कि आखिर छोटे छोटे बच्चों, स्कूल कॉलेज में पढ़ने वाले छात्रों में ये बीमारी इतनी ज्यादा तादाद में कैसे पहुंची है, इतनी बड़ी संख्या में छात्र HIV Positive कैसे हुए? तो जो बात अभी तक सामने आई है उसके मुताबिक ड्रग्स की लत इन छात्रों को HIV संक्रमित बना रही है। इंजेक्शन से ड्रग्स लेने की वजह से एक बार अगर कोई इंजेक्शन HIV Positive के संपर्क में आया और उसी का इस्तेमाल का जब दूसरा छात्र करता है तो वो भी HIV Positive हो जाता है। और ये बड़ी वजह है त्रिपुरा में इतनी बड़ी संख्या में छात्रों के HIV Positive होने के पीछे। त्रिपुरा राज्य AIDS नियंत्रण सोसाइटी की ओर से ये रिपोर्ट तैयार की गई है। बहुत ही डराने वाले आंकड़े रखे गए हैं। टीएसएसीएस के संयुक्त निदेशक ने बताया कि त्रिपुरा में हर रोज पांच से सात AIDS के नए मामले रिकॉर्ड किए जा रहे हैं और ये आंकड़े डराने वाले हैं। सैंतालीस स्टूडेंट्स का AIDS की वजह से मर जाना ये नॉर्मल बात नहीं है, ये बहुत ही गंभीर स्थिति है। इसी रिपोर्ट में बताया गया है कि एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी के लिए मई 2024 तक जितने रजिस्ट्रेशन हुए हैं उनकी संख्या 8000 से ज्यादा है, जिनमें AIDS पीड़ितों की संख्या 5674 है। जी हाँ, 5674 लोग त्रिपुरा में AIDS संक्रमित जो कि पहुंचे थे थेरेपी के लिए, इलाज के लिए। इनमें पुरुषों की संख्या 4570 है, महिलाओं की संख्या 1103 है। स्टूडेंट्स की बात की जाए तो 828 स्टूडेंट्स हैं जो कि HIV Positive पाए गए हैं, जिसकी बड़ी वजह है इंजेक्शन से ड्रग्स लेना। अमूमन AIDS की बड़ी वजह होती है असुरक्षित यौन संबंध, लेकिन युवाओं में ड्रग्स एक बड़ी वजह सामने आई है। 828 स्टूडेंट्स का ड्रग Positive होना, HIV Positive होना, ये खतरे की घंटी है। स्कूलों को भी चिन्हित किया गया है। 220 स्कूल ऐसे हैं जहां पर ड्रग्स की सप्लाई हो रही है। 20 से ज्यादा कॉलेजेस पाए गए हैं जहां पर ड्रग्स की सप्लाई हो रही है और वहां के युवा ड्रग्स के आदी हो रहे हैं।